शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिय शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तु थे नन्ने मुन्नों के लिए ध्वनी कारिक्रमों की शंखला शिशु जगत शिशु जगत में आज सुनते हैं कारिक्रम केला पकड़ो पकड़ो दिखो कितना सुंधर खर्णोष है भागो भागो दिखो भाग गया पूर शक्या जाड़ी के पीछे चुनिया मुनिया अब घर आ जाओ ऑबच्चो कितनी बेर से खेल रहे हो आते हैं दादी आते हैं न दादी चलो मुन्या घर चले दादी बिला रही है क हम आ गए आ गए, खेल आए खुब हाँ दादी, हम आ गए चलो, अब मुँ हाथ धो कर कपड़े बदल लो पर दादी, हमें तो भूख लगी है मुझे भी मैं कुछ खाने को लाती हूँ लेकिन पहले हाथ मुँ धो लो मैं फल धो कर लाती हूँ अच्छा दादी धोलिए हाथ मुँ तुम दोनों ने दादी देखिए, हमने हाथ मुँ धोलिए शाबाश, आज मैं तुम्हारे लिए कुछ फल लाई हूँ कौन सा फल दादी? तुम बताओ, कौन सा फल हो सकता है? मैं कैसे बताओ? मैंने तो देखा है नहीं दादी आप बताओना अच्छा, तो बूझो ये पहेली अपने आप समझ जाओगे कच्चा होता तो हरा होता और पक जाए तो पीला होता समझे बच्चो कच्चा होता तो हरा होता पक जाए तो पीला होता दिखने में वह लंबा होता और खाने में वो मीठा होता समझ में आई? दिखने में वह लंबा होता खाने में वो मीठा होता अब बोलो वो कौन सा फल है? नहीं समझे? वो फल लंबा होता है जब कच्चा हो तो हरा होता है हरा होता है उसकी हम सबजी भी बनाते हैं सबजी बनाते है और जब पक जाता है तो खाने में खूब मीठा लगता है तब तो वो केला ही होगा शाबाश अच्छा चुनिया ये एक केला तुम लो और मुनिया ये एक केला तुम्हारा अरे अरे मुनिया केला तो सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है खा लो हाँ मुनिया लो खा लो बड़ा मीटा है वाँ केला खाने में तो बड़ा मजा रहा है पर हाँ, केले के छिलके कूडे दान में ही फेकना नहीं तो राजू का जो हाल हुआ था, वो ही तुम्हारा भी हो सकता है राजू कौन दादी? अच्छा, तो सुनो, एक लड़का था, नाम था राजू वो अपने माता पिता के साथ गाउं में रहता था अच्छा, राजू किसी की बात नहीं मानता था खेलते, खेलते, कभी घर में पानी गिरा देता तो कभी कागस के टुकड़े फेक देता टुकड़े फेक देता? हम्, उसके माता पिता बहुत समझाते पर वो किसी की बात नहीं सुनता था फिर आगे क्या हुआ दादी? एक दिन की बात है राजू के पिताजी खूब सारे पके हुए फल ले आए अच्छा? मा ने राजू को भी केले खाने को दिये राजू ने खूब मजे से केले खाए पर जानते हो छिलके कूडे दान में फैकने के बजाए आगन में ही फेक दिये अच्छा? फिर क्या हुआ? फिर धीरे धीरे शाम होने लगी अंधीरा भी हो गया तब राजू को उसकी मा ने माचिस की डिब्बी लाने के लिए कहा वो जट दूसरे कमरे से माचिस की डिब्बी लाने के लिए दोड़ा तब ही उसके पाओं के नीचे केले का छिलका आ गया अरे तब तो जरूर गिर गया होगा? हाँ बच्चो छिलके पर पाओं पड़ते ही राजू फिसला और थडाम से गिर गया उसे चोट भी लगी होगी? हाँ वो तो होना ही था राजू दर्द के मारे रोने लगा उसकी माने जब देखा तो उसको जहां चोट लगी थी न वहां दवाई लगाई ओहो उसे तो बड़ा दर्द हुआ होगा हाँ और फिर राजू की माने उसे समझाया कि देखो केले का छिलका हमेशा कूडे की जगे पर ही फैंकना चाहिए फिर क्या हुआ दादी? फिर फिर राजू ने अपनी गलती मान ली उसने मा से उस गलती के लिए माफी मांगी और फिर कभी ऐसा ना करने का वादा भी किया उसके बाद उसने सारे छिलके उठा कर कूडे में डाल दिये देखा बच्चो केले के छिलके लापरवाही से नहीं फैकने चाहिए केले के छिलके कूडे की जगे पर ही फैकने चाहिए समझ गए? जी दादी अरे बातों ही बातों में मैं सबजी लाना तो भूली गई चलो आज अपने बाग से कुछ कच्चे केले ले आते हैं आज केले की सबजी बना लूँगी चले दादी चलो दादी वो देखिये कितने सारे केले लगे हैं और कितने हरे हरे दिख रहे हैं हाँ बच्चो जानते हो केले गुच्छों में लगते हैं दादी वो देखिये केले के पत्ते कितने बड़े बड़े हैं हाँ, ये पत्ते बड़े काम के होते हैं जानते हो तुम, कुछ लोग इन पत्तों पर खाना भी खाते हैं दादी, वो रहे पिले-पिले केले हाँ, ये तब पूरे पग गए है क्यों ना इन्हे सबजी बनाने के लिए ले चले? हाँ, लेकिन बच्चो, सबजी तो कच्चे केले की ही बनती है ना अच्छा चलो, ऐसा करते हैं पके केले खाने के लिए और कच्चे केले सबजी बनाने के लिए ले चलते हैं हाँ, ये ठीक रहेगा ठीक है जाद, चलिए लंबी पती हरे है पेड़ू इस पर चड़ना नहीं है खेल लंबी पती हरे है पेड़ू गुछों में लगता है हरा हरा होता है केला गुछों में लगता है केला हरा हरा होता है केला पक जाए तो पीला दिखता खाने में है मीठा लगता पक जाए तो पीला दिखता खाने में है मीठा लगता केला अभियाब सुन रहे थे C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुतिय कारिक्रम विशे संयोजन डॉक्टर अम्रेंद्र बेहडा, आलेक महम्मद अलीम, कलाकार मंजु मैनी प्रिया और पाहल, संगीतकार हर्भजन सिंग, धन्यंकन चंदन सिंग, नर्मान सहयोग वंदना अरिमर्दन एवं दावु देयाल चत्रुवेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुत रमेश रानी शर्मा